दोस्तो आज की वीडियो में हम आपको दिवान पलंग दिखाएंगे तो सबसे पहले इसको हम लोग पूरा सर्विस देते हैं फिट करने की तो यह हमारा दूसरी मंजिल पर है जहां से हम लोग नहीं लेकर आएं तो यह जो दिवान है यह गोंति नगर में हम लोगों ने शिफ्ट किया है तो इसको नया लाएक के आए है और पूरा फिट करके हमने लगाया हुआ तो सोचाए पूरी फिट की भी थोड़ी वीडियो बना लेते हैं इसके आपको आडिया हो जाए कि हम लोग की जो सर्विस है वो कैसी रहती है तो यहां पर हम लोगों ने दो मंजिले पर इसको चड़ाया है और उसके बाद में यह पूरा फोल्डिंग वाला बैड है तो यहां पर पूरा तकट वोगए रखाता है उसको तकट भूलाई है इसमें यह दीकिए यह साभी तीन फिट का है इसके जो चोड़ा ही है, बॉक्स की, वो 3.5 फिट की है, और हायट की बाद करूट है, उक पर चीज दिखाएंगे, तो यह देखिए दोस्तो, उपर साइड में बाद 12 अम्यम की प्लाई लगाई हुई है, और नीचे साइड में नीचे भी आपकी 12 में की प्लाई है, बाक्य इसका बेस से पुरा वो 19 समय बोट पर बना है और साथ में सनमाइक हो तो आप अपने इसाब से चेंड कर सकते हैं यह देखें नेट बोल्ड पे पुरा टाइट है दो लगे हुए बोफर और इसमें दो नेट बोल्ड से ठाइट है पूरा चारो तरफ से यह देखिए आप इस आप अराम से ठोग पीट के अपना समान देते हैं हम लोग देखिए इसके लाओ दोस्तों पूरा सेट करने के बाद में हम इसको जो है पूरा फिट करेंगे उपर साइड की जो प्लाई हो पूरी हट जाती है आपने देखा और साथ में जो लगड़ी लगी हुई है ये सपोर कर दोस्तों की खाक पलिजिगा दोस्तों इस तरह की और भी विडियोस को देखने के लिए और प्राइस की बात करने तो हमारे हें द्रेउट के के दो चाहिए थे तो इनके लिए हम लोगों ने अलग से बनाया था साड़े तीन फिट के दो बॉक्स गर आपको कुछ अलग डिजाइन में चाहिए छे बाइ पाच फिट का चाहिए या फिर अलग साइज में चाहिए तो वैसा भी हम सर्विस पूरा देते हैं अपना तो अल दिवान यहां पर डालना चाहिए तो आप यहां पर भी डाल सकते हैं और एक दिवान को आप पीछे आगे कमरे में या फिर कहीं और शिफ्ट कर सकते हैं असानी से इसलिए अलग अलग आपको हो जाता है और लान ले जाने में भी आसानी होती है आपको फोल्डिंग में रह मनासा के दूस तो